हेलो एवरिवन एंड सोनल स्मार्ट किचन में आप सभी का स्वाकत है और आज हम बनाने वाले हैं सोया की मारोल और एक खाने में भी बहुत तेस्ट होता है और इसे बनाना भी बहुत इजी है तो अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हमें इसके लिए बनाना होगा इसका डो जो हम तयार करेंगे मैदा से डो बनानी के लिए मैंने यहाँ पे एक कप मैदा लिया है फिर हम इसमें थोड़ा सा बेकिंग सोडा डालेंगे उसके बाद हम इसमें हाप टेस्पून नमक डालेंगे फिर हम इसमें वन टेस को एक साथी जादा नहीं डालना है हम इसे थोड़ा थोड़ा करके मिला लेंगे और यह जब तक अच्छे से स्मूथ नहीं हो जाता तब तक हम इसे अच्छी तरह से गून लेंगे अब हमारा डो बनकर तयार है अब हम इसे 30 मिनिट तक ढख कर रख देंगे क्योंकि यह अच् में टू टेबल स्पून ओयल डालेंगे अब उसे गरम होने देते हैं जब ओयल गरम हो जाएगा तब हम उसमें एक टेस्पून आधरकी पेस्ट डालेंगे फिर हम इसमें एक हरी मिर्च डालेंगे जिसे हमने चौप करके लिया था फिर हम इसे थोड़ी देर तक भूनेंग अब हम इसमें डालेंगे हापकप मटर के दाने उससे भी थोड़ी देर तक भून लेंगे साथ ही हम उसमें हापकप बींस डालेंगे और उससे भी थोड़ी देर तक भून लेंगे क्योंकि इसे पकने में थोड़ा ज्यादा टाइम लगता है फिर हम इसमें हापकप चौप की हुई गाजर डालेंगे और थोड़ा सा भून लेंगे साथ ही हम इसमें फूल कोभी भी डालेंगे इन्हें हमें एक से दो मिनित एकतम क्रंची रहने तक भूनना है अब हम इसमें कोभी डालेंगे साथ ही हम इसमें टमाटर भी डालेंगे फिर हम इसमें half cup शिमला मिर्ष डालेंगे सबजियों में हमने मटार के दाने, बीन्स, गाजर, फूल कोबी, कोबी, टमाटर लिये है आप यहाँ पे आपकी पसंद की कोई भी सबजी ले सकते है हम दो मिनिट तक इसे भून लेते है अब हम इसमें वन टे स्पून नमक डाल देंगे फिर हम इसमें वन टे स्पून जीरा पाउडर डालेंगे उसके बाद हम उसमें वन टे स्पून धनिया पाउडर भी डालेंगे अब हम थोड़ा सा करम मसाला डालेंगे फिर हम उसमें 1 टेबल स्पून लाल मेच पाउडर डालेंगे यहाँ पे आप आपके हिसाब से कम या ज़ादा लाल मेच पाउडर ले सकते है अब हम इसमें 3 टेबल स्पून टेमेटो केचप डालेंगे साथी हम इसमें थोड़ा सा निम्बुकारस भी डालेंगे और थोड़ा सा हराधनियां भी डाल देंगे और इससे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और अब हम इसमें डालेंगे निूट्रिला प्री कुक्ड सोया ग्रेनियल्स जो की इस रेसिपी का में इंग्रिडियंट्स है इस रेसिपी को और फि ज्यादा हेलदी बनाने के लिए हम इसका यूज कर रहे हैं और अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे तो लीजिए यहाँ पे सोया काठी रूट्स बनाने की फीलिंग भी तयार हो गई है और अब हम सोया काठी रोल के लिए पराठा बना लेते है तो यहाँ पेमी ने जितनी कौंटिटी का मैदा लिया है उससे हम टोटल छे रोल बना सकते हैं तो यहाँ पेमी ने छे लोई बना ली है तो अब हम इसे रोल करते है तो यहाँ पेमी लोई को थोड़ा सा सुखा मेदा लगाऊंगी और इसे हम रोल कर लेंगे नॉर्मल हम रोटी और चपाती का रोल बनाते है उससे थोड़ा बड़ा रोल बना लेंगे क्योंकि हमें इसमें स्टफिंग करनी है अब हम इसे सेख लेंगे जैसे हम normal रोटी और पराठा सेखते हैं, वैसे ही हम इसे सेख लेंगे, जब पराठा दोनों साइड से हलके से brown हो जाएंगे, तो हम इसे निकाल लेंगे और stuffing कर देंगे, ओर जो हमने feeling बनाई थी, उससे हम पराठी के उपर डालते हैं, पराठी के वीचों बीच हमें feeling को रख पिर हम उसके उपर थोड़े से बॉयल की हुए स्वीट कॉन डालेंगे और थोड़ा सा बारी कटा हुआ अनियन भी डालेंगे साथ ही हम इसके उपर थोड़ा सा हरा धनिया भी डालेंगे तो अब हम इस पराठे को रोल करते हैं तो यहाँ पे हमारा सोया काठे रोल बलकर तयार है अगर आपको मेरी रेसिपी ट्राइ करने के बाद पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेर जरूर करे और मेरे चैनेल को भी सस्क्राइब करे साथ ही बेल आइकन को भी तीक करे क्योंकि जब मैं कोई वीडियो अपलोड कर मिले आपकी कोई भी वीडियो मिस नहीं होगी फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाबाई थैंक्स फर वाचेंग